Hello friends, welcome to A twenty four knowledge A official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल एमपी एम्प्लॉय सिलेक्शन बोर्ड की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि आपके जारी की गई है तकनीकी शिक्षा, कौशल विकास एवं रोजगार विभाग के अंतर्गत आईटीआई में प्रशिक्षण अधिकारियों के पदों की भर्ती चयन परीक्षा 2024, जिसके लिए 23 अगस्त तक आप आवेदन कर सकते हैं और ये वैकेंसी केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासी कैंडिडेट के लिए रहती है। अगर आप इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आपको जॉबरास्ता डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगी। लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड किया हुआ है, वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेकआउट करें। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। अब बात करेंगे यहाँ पर इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए, आवेदन करने के लिए आपको यहाँ पर एक आवेदन करें का ऑप्शन मिलता है। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद आपको यहाँ पर आवेदन करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपके सामने जो सबसे पहले जो पेज ओपन होगा वो होगा डिक्लेरेशन ऑफ ए कैंडिडेट का। आपको फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ पर देखिए डिक्लेयर करना है। डिक्लेयर करने के बाद आप आगे बढ़ाएं वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स देखिए, आपको आपका जो रजिस्ट्रेशन क्रमांक है वो आपको देना है, डेट ऑफ बर्थ देनी है और इस कैप्चा कोड को फिल कर सत्यापित करना है अगर आप रजिस्टर हैं। अब नीचे आपको नोट सेक्शन दिया गया है, आपका प्रोफाइल का पंजीकरण नहीं किया है और आप नवीनतम रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। और अगर आप यहां पर ई के वाई सी द्वारा अपग्रेड करना चाहते हैं तो आप एडिट प्रोफाइल कर सकते हैं। क्योंकि हम बात करेंगे रजिस्ट्रेशन की सबसे पहले तो हम प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, अब आपसे पूछेगा कि पहले से आपके पास रजिस्टर प्रोफाइल आईडी है तो आप यहां पर यस कर सकते हैं। अगर आपके पास पहले से रजिस्टर आईडी है, पहले से रजिस्टर आईडी नहीं है तो आप सिंपली नो कर देंगे। नो करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने जो नेक्स्ट पेज ओपन होगा, इसमें फ्रेंड्स आप अपना जो मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पर देंगे और ईमेल आईडी आप आपकी जो है यहाँ पर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप ओटीपी प्राप्त वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके फ्रेंड्स मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपके पास देखिए जो आपका रजिस्ट्रेशन क्रमांक है और जो पासवर्ड है वो आपको फ्रेंड्स सेंड कर दिया जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे और उसके बाद लॉगिन आप कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके पास देखिए आधार क्रमांक होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, आप यस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आप कैसे यहाँ पर सत्यापन कर सकते हैं। तो क्योंकि फ्रेंड्स आप घर से फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो आप ओटीपी द्वारा सत्यापन कीजिएगा। अगर आपके पास बायोमेट्रिक मशीन है या फिर आप किसी शॉप से फिल करवा रहे हैं तो वो बायोमेट्रिक से भी कर सकते हैं। तो आप ओटीपी का जो ऑप्शन है इस पर आप क्लिक करेंगे और आगे बढ़ाए वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए जो आपका आधार कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पर देना है, डिक्लेयर करना है, इस कैप्चा कोड को फिल करना है और जनरेट ई के वाई सी ओ टी पी पर क्लिक करना है। आपके फ्रेंड्स जो आधार कार्ड है उसमें जो भी रजिस्टर्ड नंबर है उस पर फ्रेंड्स एक ओटीपी जाएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। अगर फ्रेंड्स ओटीपी आने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उस कंडीशन में आप ऑनलाइन कियोस्क के पास जाकर बायोमेट्रिक से सत्यापित करवाकर फॉर्म को अप्लाई करवा सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा। फॉर्म स्टार्ट होने के बाद अब आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपका नेम लिखना है। तो फ्रेंड्स आपका जो भी पूरा नाम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे, फर्स्ट नेम और आपका लास्ट नेम ये आप यहाँ पर एंटर करेंगे। लास्ट नेम नहीं है तो आप एन ए लिख सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देना है आपका फादर नेम और उसके बाद आपको देना है आपका मदर नेम। तो फ्रेंड्स ये आप अपने अकॉर्डिंग जानकारी एंटर करेंगे और ये वैलिडेट तभी होगा अगर आपकी डिटेल्स आपके आधार कार्ड से मैच करेंगी। इसके बाद आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर देनी है। तो आप यहाँ पर आएंगे इस कैलेंडर पर, आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो फ्रेंड्स आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं तो यहाँ पर हाँ करेंगे, नहीं है तो आप सिंपली नो कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स आपको यहाँ पर चेक करना है, पर ये ध्यान रखिएगा रोजगार कार्यालय में आपका रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। अगर आप रजिस्टर नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो जेंडर है वो आप सेलेक्ट करेंगे, आपकी कैटेगरी इनमें से कौन सी है वो आपको सेलेक्ट करना है। ई डब्ल्यू एस में आते हैं तो यस कीजिए, नहीं आते हैं तो आप नो करेंगे। आपका यहाँ पर हायर योग्यता का स्तर क्या है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो आपकी जो भी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, शहरी क्षेत्र में रहते हैं, वो आपको देना है। अगर आप विकलांग कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर हाँ कर सकते हैं। और आपके विकलांगता का प्रकार क्या है इसमें पूछा गया है फ्रेंड्स, आपका जो यहाँ पर डिसेबिलिटी है वो एलडी टाइप का है या नहीं है, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं है तो आप ब्लैंक छोड़ेंगे। और अगर आप कैंडिडेट नहीं है डिसेबल तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप विवाहित हैं तो यस कर सकते हैं, आपके विवाह की तिथि दे सकते हैं, बच्चों की संख्या यहाँ पर दे सकते हैं, अंतिम जो बच्चा है वो जुड़वा है या नहीं है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये है आपके एड्रेस का। एड्रेस में फ्रेंड्स आपका जो वर्तमान पता है, मतलब जहां पर आप अभी प्रेजेंट में रहते हैं वो आपको जानकारी देनी है। तो आपका मकान नंबर, आपका गली मोहल्ला गांव, आपका क्षेत्र या कॉलोनी, आपका जो पूरा एड्रेस है वो आप यहां पर मेंशन करेंगे। आपकी शहर या तहसील कौन सी है, आपका राज्य कौन सा है, तो आप अपना स्टेट चूज करेंगे। यहाँ से आपको फ्रेंड्स आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो सेलेक्ट करना है, पिन कोड यहाँ पर मेंशन कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए आपके शरीर पर कोई भी स्थायी पहचान चिन्ह, कोई भी कट का निशान, कोई मोल, कोई बर्न का निशान है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं है तो फ्रेंड्स आप नो मार्क की एंट्री कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जो एग्जाम सेंटर है उसमें फ्रेंड्स आपको एक फोटो युक्त पहचान पत्र देना होगा, वो शो करना होगा। तो उसकी जानकारी के लिए आप यहाँ पर कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें।
आप जो भी ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे उसका जो नंबर है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके आपसे पूछा गया है क्या आपको फिंगर बायोमेट्रिक परीक्षण में कोई समस्या है? अगर आपको समस्या है तो आप हाँ कर सकते हैं और क्यों समस्या है वो आप यहाँ पर बताएंगे, नहीं है तो आप सिंपली नो कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने बैंक खाते का विवरण देना चाहते हैं तो यस कर सकते हैं। आप बैंक से या आईएफएससी कोड से वो सर्च कर सकते हैं। मान लीजिए आईएफएससी कोड आप यहाँ पर करते हैं तो आईएफएससी कोड आपको देना है और उसके बाद ऑटोमेटिक आपकी डिटेल्स आ जाएगी और बैंक का अकाउंट नंबर आप दे सकते हैं। आईएफएससी कोड आपकी बैंक की पासबुक पर अवेलेबल होता है, वहां से आप इसे देखकर यहाँ पर एंट्री कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स घोषणा पत्र है जहां से आप इसे डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद आप पंजीकृत करे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने जो नेक्स्ट पेज ओपन होगा, यहाँ पर फ्रेंड्स आपको आपके जो यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट्स हैं देखिए आपको अपलोड करने हैं, फोटोग्राफ, सिग्नेचर और हैंड रिटन डिक्लेरेशन। अब इसके लिए फ्रेंड्स देखिए आपको डाउनलोड टेम्पलेट का एक ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और इस टेम्पलेट को डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ पर देखिए आपको सैंपल इमेजेस दी गई हैं तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। देखिए आपके सामने यहाँ पर सैंपल इमेजेस है। तो इस तरह का आपका ये फॉर्मेट है जिसमें आपको यहाँ पर फोटो आपको मेंशन करनी है, सिग्नेचर आपको यहाँ पर करना है और इसके बाद जो डिक्लेरेशन दिया गया है आप इंग्लिश या हिंदी जो भी डिक्लेरेशन करना चाहें वो आप डिक्लेयर यहाँ पर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप इसे स्कैन करेंगे और स्कैन करने के बाद ही फ्रेंड्स आप यहाँ पर इसे अपलोड करेंगे। जैसे ही आप अपलोड करेंगे फोटोग्राफ, सिग्नेचर और हैंड रिटन डिक्लेरेशन आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। तो ये फ्रेंड्स आपको इसका प्रिंट आउट लेना है, आप अपनी फोटो यहाँ पर पेश कीजिए, सिग्नेचर यहाँ पर पेश कीजिए और उसके बाद फ्रेंड्स इस डिक्लेरेशन को भी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर लिखना है और उसके बाद फ्रेंड्स दोबारा से इसे स्कैन करना है। फोटोग्राफ का जो निचला हिस्सा है उस पर फोटो खिंचवाने की दिनांक व आवेदक का नाम स्पष्ट रूप से लिखा होना चाहिए और फोटो तीन महीने ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, ये आपको क्लियर यहाँ पर कहा गया है। तो फोटो को यहाँ चिपकाने के बाद, सिग्नेचर करने के बाद आप इसे स्कैन कर लें और स्कैन करने के बाद आप ब्राउज पर क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर अपलोड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नीचे आपको फोटोग्राफ, सिग्नेचर और हैंड रिटन डिक्लेरेशन अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए आठवीं, दसवीं या बारहवीं जिसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ मेंशन हो वो आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो ये आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना है, पीएच कैंडिडेट हैं तो पीएच सर्टिफिकेट अपलोड करना है। और आप फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपके अनुसार शासकीय चिकित्सक हैं उनके द्वारा जो प्रमाण पत्र दिया गया है वो आप अपलोड करेंगे। तो इनमें से जो भी आपका ऑप्शन एप्लीकेबल है उसे आप अपलोड कर सकते हैं और ये अपलोड करने के बाद ही आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मैंने सैंपल के तौर पर यहाँ पर आपकी फोटो एंड साइन आपको अपलोड कर कर शो कर दिए हैं। आपको यहाँ पर फ्रेंड्स सही बताना है कि आपकी फ्रेंड्स ये सही ढंग से आपको शो कर रही हैं। इसके बाद ही फ्रेंड्स आप नेक्स्ट ऑप्शन पर जाएंगे। तो फ्रेंड्स आप अपना जो रजिस्ट्रेशन पेज है अब उसका जो प्रिंट आउट है वो सेव कर कर अपने पास रख सकते हैं और अब आप आवेदन कर सकते हैं गिवन पोस्ट के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पर करना होगा अप्लाई और अप्लाई करने के लिए अब आपको जो सामान्य पंजीकरण नंबर मिला है और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो डालकर आप यहाँ पर सत्यापित करें पर क्लिक करेंगे और आगे प्रोसीड करेंगे अप्लाई करने के लिए।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, अगर आप भूतपूर्व सैनिक हैं या फ्रेंड्स संविदा कर्मी हैं या दिव्यांग हैं तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं है तो आप यहाँ पर जो है एक्स पर क्लिक कर देंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी ऑप्शंस आपको दिए गए हैं इनमें से अगर आपका कोई ऑप्शन एप्लीकेबल है या आपको विक्रम पुरस्कार सम्मानित किया गया है, आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं, या आप मध्य प्रदेश के जो कर्मचारी हैं छटनीशुदा वो हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद जो ये वैकेंसी है, तकनीकी प्रश्न पत्र का विवरण आपको दिया गया है। आप इसमें से जिस भी पेपर कोड को सेलेक्ट करना चाहें आप उस पेपर कोड को सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद click here to select preference पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नियुक्ति हेतु जो पदों की प्राथमिकता है वो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगी। जो शैक्षणिक योग्यता रिक्वायर्ड है वो आपको शो करेगा, आपके पास ये है या नहीं है आपको ये सेलेक्ट करना है और उसके बाद पद चुने पर क्लिक करने के बाद ये ऑटोमेटिक यहाँ पर सेलेक्ट होकर आ जाएगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे और नीचे आने पर आपका जो मध्य प्रदेश के रोजगार कार्यालय है उसका रजिस्ट्रेशन आपके पास होना चाहिए। आप यहाँ पर यस करेंगे। आपका पंजीकरण क्रमांक क्या है, कब आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हुआ था आप उसकी जानकारी देंगे और किस जिले से हुआ है वो जानकारी आपको देनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपने जो शैक्षणिक योग्यता है, आपकी जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है उसको सही से पढ़ लिया है, आप हाँ पर क्लिक करेंगे और इसके बाद लिखित परीक्षा आप कहाँ पर चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट करना होगा। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी सेंटर्स आप यहाँ पर लेना चाहें वो सेंटर्स आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो चार सेंटर्स चूज करने का आपको ऑप्शन मिलता है। इसके बाद आप इस डाटा को डिक्लेयर करेंगे और आगे बढ़ाए पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आता है आपका एप्लीकेशन प्रीव्यू सेक्शन और यहाँ पर फ्रेंड्स आप इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं और सेव करके अपने पास रख सकते हैं। और उसके बाद अगर आपको यहाँ पर जो पेमेंट है जो कि इसका लास्ट स्टेप है वो कंप्लीट करना होगा तो आप प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद मल्टीपल ऑप्शंस हैं, आप चाहे तो नेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो कार्ड यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो यूपीआई यूज़ कर सकते हैं। कोई भी ऑप्शन जो भी आपके अकॉर्डिंग आप यहां पर पेमेंट करना चाहें उसके थ्रू आप यहां पर पेमेंट अपना कंप्लीट कर पाएंगे। तो यहां पर ये सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने जो बिल डेस्क है ये ओपन हो जाएगा, जहां से आप अपना जो पेमेंट है वो कंप्लीट कर सकते हैं। और पेमेंट जब आपका कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद अपना फाइनल प्रिंट आउट आप सेव या डाउनलोड करके अपने पास रख पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप MP ITI Training Officer Online Form 2024 Apply कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो या अपडेट पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.